28 मार्च यानी आज, और आज की तारीख में सबसे खास क्या हो रहा है? आज की तारीख में खुलासे होंगे, खुलासे जिससे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कुर्सी डगमगा जाएगी, खुलासे जिससे ED के अधिकारियों के होश उड़ जाएंगे। खुलासे आज कोर्ट रूम में होगा और कोर्ट रूम में हुए खुलासे के बाद देश की सियासत में फिर से बवाल मचना तय है। ये खुलासा Arvind Kejriwal दिल्ली के मुख्यमंत्री करने जा रहे हैं। आखिर जो दिल्ली के अंदर जो पैसे लिए गए थे तथा कथित शराब घोटाले में, वो पैसे कहाँ है? पैसों का खुलासा होगा। एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बंगाल में फोन करके कहते हैं कि जो पैसे बंगाल में जब्त हुए हैं वो पैसे देश के गरीबों के ऊपर खर्च किया जाएगा। दूसरी तरफ Arvind Kejriwal अपनी पत्नी के माध्यम से यह खबर भिजवाते हैं कि वो 28 मार्च को बड़ा खुलासा कोर्ट में करेंगे। ED जो 250 दिनों से लगातार पूछताछ कर रही है अलग-अलग लोगों से, 250 से ज्यादा पन्ने में जो नाम है शराब कांड से जुड़े हुए लोगों का, उन सभी लोगों के लिस्ट में पैसे कहाँ हैं? तो आज पूरे पैसे का हिसाब Arvind Kejriwal ED के हिरासत में थे, ED उन्हें रिमांड पर लेकर पूछताछ कर रही थी और उस पूछताछ के बाद Arvind Kejriwal पूरी तरीके से टूट चुके हैं या केजरीवाल मजबूत हुए हैं। केजरीवाल आज बड़ा खुलासा करेंगे और अगर केजरीवाल बता देते हैं कि वो पैसे कहां पे हैं और पैसे किसने लिया है, तो जाहिर सी बात है कि उस खुलासे के बाद बीजेपी की मुश्किल बढ़ जाएगी। ED के अधिकारियों के हाथ पांव फूल रहे हैं। Arvind Kejriwal ने अपनी पत्नी के माध्यम से जैसे ही यह खबर बाहर मीडिया में पहुंचाई, aam aadmi party के सोशल मीडिया पेज से सुनीता केजरीवाल का जो वीडियो है तेजी से वायरल हो रहा है। ये बताया जा रहा है कि Arvind Kejriwal ने जेल में मिलने गई अपनी पत्नी को एक राज बताई है और बोला है कि 28 फरवरी को, माफ कीजिए, 28 मार्च को सबकी निगाह है दिल्ली पर और दिल्ली की निगाहें देश पर टिकी रहेगी, क्योंकि केजरीवाल तथा कथित शराब कांड पर खुलासा करने वाले हैं और ये दावा उनकी पत्नी कर रही है। दरअसल Arvind Kejriwal से मिलकर 2 दिन पहले लौटी और उसके बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये तमाम बातों की जानकारी दी है Arvind Kejriwal की पत्नी। अब केजरीवाल की पत्नी के इस दावे के बाद आज सबकी निगाहें केजरीवाल के खुलासे पर टिकेगी। आखिर वो पैसे कहाँ है, कौन है जो पैसे लिए हैं, कौन है जिसने दिल्ली में शराब नीति में बदलाव करने के नाम पर रुपए लिए और रुपए दिए, और दिए तो वो पैसे है कहाँ, जिसे ED कई महीने से नहीं खोज पा रही है, जिन रुपयों को देश की सबसे बड़ी जांच एजेंसियां नहीं खोज पा रही है, उन रुपयों का खुलासा केजरीवाल करेंगे।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.